तो फ्रांस मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दवाईए तो आज कब लोग स्टार्ट करते हैं वेल्कम बैप तू माई चैनल हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आई होब कि आप सब अच्छे होंगे खुस होंगे और मैं भी विल्कुल बढ़िया हूँ तो आज बन रही है नूडल्स और इन बच्चों का अभी आपको मैंने बताई था कि छुट्टिया चल लें हो और यह घर पे हैं तो जब यह घर पे होत हैं और मैं तो भूपक इस तरीके से आपको रेषिपी नहीं दे रही हूं कि आप कैसे बना हैं मैं तो सबाब लोग एक काम लोग गा। को अपना रूटीन सेयर कर दे हूं तो अभी मैंने सिर्फ प्याज वगएरा जो है डाली थी और इसके बाद देखिए सब्जियां जो है सिम्ला मिर्च है पत्तक वह भी गाजर और जुसको जितनी सब्जियां डाल लेंगों डाल सकते हैं नहीं तो बच्चे बैसे तो सब्ज डाल देंगे तो सब्जी अलग कर देगा तो यह उसकी आदत होती है और यह देखिए वाइल हो गई है और उनको कम ही वाइल गिया जाता है क्योंकि यह फिर से बगने लगती है वैसे तो ज्यादा वाइल और आपको हमेशा मेरे अभी कुछ दूनों से खांसी वाली वाली सब्सक्राइब करेंगे तो बोलते समय अक्सर आ जाती है कोई बात नहीं खांसी है तो एग्नूर करिएगा आपको तो वीडियो से मतलब हो और यह देखिए मैंने मिक्स कर दिया है और मिक्स करने के वाइस में उसौस होते है और डाल लेते है और इन चीज़ों में थोड़ अपने लिए कुछ अलग से नहीं बनाएगी तो अपने लिए कुछ अलग से नहीं बनाएगी तो अफर इसके बाद खाना होगा बहुत लेट क्योंकि जुटती है तो मुझे भी खाना पड़ेगा लेकर वह ऐसे हैं कि मतलब वह यसी सब नहीं खाते हैं तो नहीं खाते हैं उनके लिए तो चाहे कुछ भी हो जाए रोटी सब्जी प्रॉपर ही बनेगी तो यह देखिए यह नूडल्स बन चुके हैं और अब मैं इनको दे दूंगी तो सबसे पहले तो फ्लेट सही उपके ही लगेगी तो उनका एक रूटीन है क्य में वारी होती है कि विवस्था करना तो अब पता है कि वो नहीं खाएंगे यह तो उनके लिए तो प्रॉपर सब्जी रोटी ही बनेगी तो अभी मैंने बना दिया है और वो बाहर थोड़ा सा भी आज छुट्टी है तो कुछ पौधे लेके आए थे तो उन पर काम कर रहे हैं और यह वाला जो है गमला मेरा खाली हो गया क्योंकि यह पाम कप जो पौधा था वो सूख चुका है पेड़ और यह लाए थे वो तो अभी यह ऐसे रखे हुए हैं तो यहां जो कच्ची इतना एरिया मैंने छोड़ा हुआ है तो पौधों के लिए छोड़ा है तो यहा इसके बाद मैं आऊंगी हां पर तो मुझे वो जो पाम का पेड़ है वो खराब हो गया उसको अलग निकाल दूगी और इसके बाद उसमें मिट्टी जो है उसकी बहुत ज्यादा टाइट हो गई है तो यह काम हम लोगों को गमला जो गमलों में हम लोग रखते हैं पौधो को तो यह काम हर फरवरी मार्च में करना ही पड़ता है क्योंकि इनकी जो मिट्टिया बहुत सक्त हो जाती है तो फिर इनकी जणों को पनपने का चांस नहीं मिलता है तो उसकी मिट्टी को भुरभुरी बराया जाता है तो आप देख सकते हैं यह पौध है उन्होंने लगा और इसके बाद देखिए यह वाला जो है खराब हो चुका था जो मैंने आपको भी दिखाया और बाहर थोड़ी सी खटखट की आवाज आ रही होगी तो कुछ ने कुछ होता ही रहता है बाहर और यह देखिए मैं अब इसके इस पौधे को अलग करके और मिट्टी को भुर हैं क्योंकि छुट्टी चल लई है तो उनकी तीबी चल लई है और उस चक्कन में मैं बाहर वाले के रूम में बैठी हूं तो यहां बाहर कोई कट कट कर रहा है और मैं इसको अलग कर दूंगी और फिर इसके बाद यह घमला खाली हो जाएगा तो फिर देखते हैं क्या अलग और फिर दुबारा से इसको लगाएंगे क्योंकि अब यह शुरुआत से ही जहां से यह लगी हुई है वहां से दो हाथ चोड़ के फट गई थी तो फिर अलग करने ही पड़ेगी क्योंकि अब तो कोई इसका वो नहीं है अगर बहुत आगी साइड को होती तो वहां स कट कर देते हुः तो यहां से कट करने का कोई मतलब नहीं है तो इसको हम खोल लेंगे और दिखिए मेरे यहां पर में यह वाले जू काम होते हैं वो मैं ही करती हूं और तो मैंने इसको निकाल Tmmalya ओचके मैंने वह अलग भी कर दी है मैं मैं दबार्य से से इसको जोड रह तो यहां से सप्प्लाई कर देते हैं पानी है तो यहीं से सप्लाइ कर देते हैं कर दें काफ़ी में अचिख साहत घाया है इस यहां से सब्सक्राइचि प्रि deux K नहीं है क्या सी में दें देथ? काफी लंबा है और आप देखी सकते हैं कैसे फैल गया है तो आप हम इसको धुलेंगे क्योंकि बगएर धुले यह अब साफ होने वाला नहीं है चाहे हम जितना भी पोछा लगा ले और मैं यहां के एरिया पोछा नहीं लगाती हूं तो मैं बस इसी पाइप से जोड दिया थ देना पड़ता है क्योंकि आप से पानी जे सारा पानी है वो कम जाता है यह वी वी कच्चाई एलिया है हमारे यहां मैं उसी में चला जाता है तो हमें with上ません नहीं देना पड़ता तो इसकी मिट्टी पूरे उसमें गंदा कर देगी तो इसलिए पहले ही से धुल दिया उसके टायरों को और यह देखिए यहां पर थोड़ा से लगा दिया क्योंकि यहां पर यह कॉर्णर बने हुए है तो यहां पर धूल मिट्टी जम जाती है और कुछ नहीं वहां पर पौ पुट्टी बहुत जल्दी खराब हो जाती है तो यहां की पुट्टी जो है उध़रने लगी आपका होना है देखते है कलर अगयर जो यह कब तक होता है और यहां पर में फिर ज्öhडों से पानी बहार निकाल दूगी तो इसी सामने मूले इये का पानी जो है बाहर से निक और यहां बस सामने सामने ही दूल देंगे क्योंकि यहीं पर मिटी हुई है और कहीं नहीं हुई है अब थोड़ा सा वाई पर चलाएंगे और यह देखिए यह रखा हुआ है साप तो आप कहेंगे कि मैं कितनी बहादुर हूं और मैं इस तरीके से साप को उठा लेती हूं तो यह संयोग का नकली खिलोने वाला साप है लेकिन यह असली लगता है हम लोग को डर जाते हैं जबकि मैंने ही लाक के दिया था इसको और जब कभी यह ऐसे पड़ा होता है तो अचानक से नजर पड़ जाया तो हम लोग खुद ही डर जाते हैं और आज के वीडियो आप यह जाई आए लोग जाँ